हेलो, इस वीडियो में आज हम computer gk की अगली वीडियो के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रोग्राम में त्रुटि जिसमें गलत परिणाम उत्पन्न होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A white, option B bug, option C unit problem या ऑप्शन डी प्रोग्रामिंग एरर। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी बग। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डाटा को किस में बदलना है? तो चार ऑप्शन है, option A program, option B सूचना, option C website, option D object. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सूचना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की एक प्रक्रिया है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A testing, option B debugging, option C compiling, option D running. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी डिबगिंग, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की भौतिक बनावट कहलाती है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A software, option B hardware, option C keyboard या ऑप्शन डी मॉनिटर। तो इसका जो सही आंसर है वो है हार्डवेयर, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डॉस का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A disk operating system या option B disk off system या option C device operating system या option D door operating system. तो इसका जो सही आंसर है वो है option A disk operating system, DOS का पूरा नाम है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसमें विषम शब्द है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A M S DOS, option B Access, option C Unix, option D Window 98। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी एक्सेस। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स का विकास कब हुआ? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए 1960 को, ऑप्शन बी 1965 को, ऑप्शन सी 1969 को या ऑप्शन डी 1975। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी 1969। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स की मुख्य भाषा है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A BASIC, option B COBOL, option C Java या ऑप्शन डी असेंबली। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी असेंबली।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में काम करने के लिए सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A application, option B system, option C program या ऑप्शन डी पैकेज। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए एप्लीकेशन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कौन सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के हार्डवेयर को नियंत्रित करता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A system, option B application, option C program या ऑप्शन डी मेमोरी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सिस्टम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A software package, option B software program, option C software system या ऑप्शन डी सॉफ्टवेयर भाषा। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सॉफ्टवेयर पैकेज। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की असेंबली भाषा को मशीन भाषा में बदलने का काम करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A compiler, option B assembler, option C interpreter, option D processor. तो इसका जो सही आंसर है वो है असेंबलर, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टैली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है किसके लिए किया जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए नेटवर्किंग के लिए, या ऑप्शन बी संचार के लिए, या ऑप्शन सी अकाउंटिंग के लिए, या ऑप्शन डी डीटीपी के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी अकाउंटिंग के लिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सीडीए का तात्पर्य है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए कंप्यूटर एल्गोरिथम, या option B computer aided design, या ऑप्शन सी कंप्यूटर एप्लीकेशन, या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option B computer aided design इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रिज्यूम बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A page maker, option B M S Word, option C Java, option D A और बी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी ए और बी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड किसका उदाहरण है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A application software, option B operating system, option C compiler या ऑप्शन डी रनिंग प्रोग्राम। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इसका सही आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पहले से चल रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A booting, option B starting, option C rebooting या ऑप्शन डी सेकंड स्टार्टिंग। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी रीबूटिंग। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पोस्ट का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A program on self test, option B program on system test, option C power on self test, option D power on system test. तो इसका जो सही आंसर है वो है option C power on self test, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स किस किस्म का सॉफ्टवेयर है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A open source, option B proprietary software, option C shareware या ऑप्शन डी हिडन टाइप। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए ओपन सोर्स, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नियमों का एक सेट है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A domain, option B URL, option C resource allocator या ऑप्शन डी प्रोटोकॉल। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी प्रोटोकॉल, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टिपिकल नेटवर्क में सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A network server, option B desktop, option C network switch या ऑप्शन डी नेटवर्क स्टेशन। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए नेटवर्क सर्वर, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वेब पेज का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A URL, option B anchor, option C reference या ऑप्शन डी हाइपरलिंक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी हाइपरलिंक, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है वो है, ईमेल भेजते समय किस लाइन में संदेश की विषय वस्तु के बारे में बताया जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A CC, option B to या ऑप्शन सी सब्जेक्ट या ऑप्शन डी कंटेंट्स। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी सब्जेक्ट, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली राजनीतिक पार्टी जिसने इंटरनेट पर अपना वेबसाइट बनाया। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A Samajwadi party, option B Bharatiya Janata party, option C Rashtriya Janata party या ऑप्शन डी लोक जनशक्ति पार्टी। इसका जो सही आंसर है वो है option B Bharatiya Janata party.
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध करवाई है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A Andhra Pradesh, option B Sikkim, या ऑप्शन सी असम, या ऑप्शन डी झारखंड। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सिक्किम। सिक्किम इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option A hyper text markup language इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जो डिवाइस दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ता है उसे क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A bus, option B roadway, option C gateway या ऑप्शन डी पाथवे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी गेटवे, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एच टी टी पी का उपयोग करती है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A web page, option B server, option C worksheet या ऑप्शन डी वर्कबुक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वेब पेज, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A H T T P या ऑप्शन बी डब्ल्यू बी सी या ऑप्शन सी एफ टी पी या ऑप्शन डी एम टी पी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option A H T T P, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कोई वेबसाइट एक्सेस करने पर सबसे पहले जो पेज दिखाई पड़ता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, option A master page, option B home page, option C first page या ऑप्शन डी बैनर पेज। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी होम पेज, इसका सही आंसर है। तो इस वीडियो में हमने computer gk की अगली वीडियो के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।